बड़ी मिक्स्ड फीलिंग है सही बताऊं तो, क्योंकि एक्सपेक्टेड नहीं था कि इस गेम से हम कुछ निकाल पाएंगे, लेकिन इस सीजन में तीसरी बार manchester united ने वो करके दिखा दिया जो वो बाकी क्लब्स के अगेंस्ट नहीं कर पा रहे हैं। चाहे आप सिटी की बात करो, अरे भाई रेलीगेशन में बैठी टीमों के अगेंस्ट हम नहीं कर पाए जो हमने लिवरपूल के अगेंस्ट कर दिया। मतलब ये वो यर्गन क्लॉप की टीम है जो कि क्वाड्रुपल चेस कर रही थी एक वक्त पे, उनकी क्वाड्रुपल की ड्रीम को हमने तोड़ा, उनके होम पर जाकर वो सेवन नील वाला जो एक हवा था उसको ब्रेक किया, नील नील ड्रॉ निकाला, और कल रात में ट्रेल कर गए भैया पहले हाफ में, एक shot on target नहीं, शॉट ऑन टारगेट छोड़ दो, एक शॉट नहीं लिया फर्स्ट हाफ में, और यहाँ पर 80% पास एक्यूरेसी लेके घूम रहे थे इधर से उधर के अल्टीमेटली यहाँ पर पता चला कि आप लीड में हो 2-1 की। एंड ऐसा वैसा मतलब सिनेरियो क्रिएट नहीं हुआ यहाँ पर, Liverpool were literally struggling. And फिर एक कॉन्ट्रोवर्शियल VAR कॉल आती है, या फिर पेनल्टी दे दी उन्होंने, जो कि अगर आप देखोगे अब जो एंगल्स निकल कर आ रहे हैं, जो कि आपने ट्विटर पर देख ही ली होगी वीडियो क्लिप, उसको मैं डाल नहीं सकता वरना कॉपीराइट आ जाएगा, वरना तो मैं डाल भी देता, दिखा देता आपको कि क्या इंसिडेंट था, बट premier league वाले हमारा जीना हराम कर देंगे। तो ये यर्गन क्लॉप की वो लिवरपूल की टीम जो इस साल आपकी Champions League, sorry not Champions League, sorry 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 दोस्तों, सॉरी गलती हो गई, खैर हम भी कुछ नहीं कर पाए, बट ये आपकी यर्गन क्लॉप की वो टीम जो यूरोपा लीग की फेवरेट है, यर्गन क्लॉप की ये टीम जो कि आपकी कैराबाओ कप जीत चुकी है, और यहाँ पर यर्गन क्लॉप की ये टीम जो कि आपकी premier league जीतने के बहुत ही नज़दीक खड़ी हुई है, और लिवरपूल की ये टीम, यर्गन क्लॉप की ये टीम जो एक टाइम पे क्वाड्रुपल चेस कर रही थी, उसको पहले हमने एफए कप से एलिमिनेट किया, उसके बाद हमने कल रात में उनको ड्रॉ पे रोक दिया और उनकी जो टाइटल होप्स है ना उसको थोड़ा सा डेंट लगाया है। और हम तो खुश हैं ही हैं, लेकिन हमसे ज़्यादा खुश आपकी आर्सेनल और आपकी मैन सिटी की टीम है और उनके फैंस है, क्योंकि उनको लग रहा है कि लिवरपूल का खेल अब समाप्त है यहाँ पर, उसके बाद इनके लिए कुछ बचेगा नहीं। लेकिन let me tell you one thing, Arsenal, City और लिवरपूल के फिक्चर्स में सबसे डिफिकल्ट फिक्चर्स, सबसे डिफिकल्ट सेट ऑफ फिक्चर्स अगर मैं देखूँ रिमेनिंग आपकी जो टीमें हैं उनमें रिमेनिंग मैचेस जो हैं उसमें आर्सेनल का ही है। तो आर्सेनल अभी भले ही टॉप ऑफ द टेबल बैठी हो, अपना गेम वो जीत गए तो डेफिनेटली यहाँ पर उनके पास एडवांटेज है, लेकिन अभी भी the ultimate favourites to win the Premier League is Man City, क्योंकि उनके अगर आप मैचेस देखो कंपैरेटिवली बहुत आसान है, आर्सेनल के सबसे डिफिकल्ट हैं। एंड then उन दोनों के मतलब मैन सिटी के बाद अगर दूसरी टीम आती है तो that would be Liverpool. I expect Liverpool to basically close the gap and not slip to the third spot, लेकिन कुछ भी हो सकता है फुटबॉल का, यू नेवर नो। लेकिन लेट्स टॉक अबाउट अपनी टीम। ये जो ड्रॉ निकल कर आया है ना, ये भाई बहुत मैसिव है, आप समझ नहीं रहे इसकी इंपॉर्टेंस। हम पिछले दो मुकाबले गंदा खेले, लेकिन हम दोनों मुकाबलों में पॉइंट्स ड्रॉप करके आए। कल के मुकाबले में भी हम गंदा खेले, आप बोलोगे यहाँ पर पॉइंट्स ड्रॉप कर दिए, but that was down to the VAR call. लेकिन the most important point was कि हमने फर्स्ट हाफ की जो गलतियां थी वो सेकंड हाफ में रिपीट नहीं किया के। अब आप ये देखो कि फर्स्ट हाफ में वी हैड जीरो कंट्रोल, हम बॉल गिव अवे कर रहे थे, उन्होंने इतने सारे शॉट्स अटेम्प्ट कर लिए हमारे ऊपर, and that is what we have to talk about now. क्योंकि यहाँ पर आप देखो पिछले 7-8 फिक्चर्स में आपने 250 से ऊपर शॉट्स कंसीड किए हैं।
और आप यहाँ पर इतने सात आठ मैचेस में से ओनाना की परफॉर्मेंस हर गेम में बदलती देख रहे हो, बढ़ती होती देख रहे हो और बेटर होती देख रहे हो। कल रात में आपके पास ना तो लूक शॉ था, ना मलासिया था, ना लिसांड्रो मार्टिनेज था, ना विक्टर लिंडलॉफ था, ना रफाल वरान था। आपने कमवाला को खिलाया, 18 साल का लड़का डोमिनेट करके गया है यहाँ पे आपकी उस डिफेंस लाइन को। And he was for me, अगर मैं यहाँ पर कोबी मेनो और आपके ओनाना को हटाऊं और आपके डे-, डेलो को हटाऊं, देखो ये कोबी मेनो ने बहुत गेम्स खेली ऑलरेडी सीजन में, he is a regular now. आपका डिएगो डेलो पिछले दो सीजन में सबसे रेगुलर प्लेयर रहा है। ओनाना आपका लास्ट ईयर चैंपियंस लीग का बेस्ट गोलकीपर था और इस साल में भी आप बोलोगे यहाँ पर आया तो एक्सपीरियंस गेन किया, भले ही रिजल्ट वैसे ना आए हो जैसे हमने एक्सपेक्ट किए थे। बट कामवाला के लिए नॉर्थ वेस्ट डार्बी जैसा इवेंट आप इतना बड़ा बना दिया आपने और उसमें आपने उसको स्टार्ट दे दिया, and he delivered and he was actually very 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 good. उसने जिस तरीके टैकल्स किए हैं, there was this one one incident जहां पर उससे गलती से एरर हो गया था, ही कवर्ड that ground और डार्विन न्यूनेस को उसने शॉट नहीं लेने दिया, ही क्लोज that angle. और यहाँ पर आप देखो कोबी मेनो अगेन, अब देखो हम बुराइयों पे तो आएंगे, प्लेयर्स जो खराब किए उनके पे तो आएंगे, लेकिन I think कोबी मेनो को प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। This guy is a teenager and he has, अब मैं बोलूं अगर ये तो कोई गलत बात नहीं होगी, ही हैज़ कैरीड यूनाइटेड, जहां आपके ब्रूनो फर्नांडिस और आपके कैसेमीरो बहुत खराब खेल रहे हैं। कल की पिच के ऊपर, कल के मैच में Casemiro was the worst player on the pitch, and यहां पर आप इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते, Casemiro is going for those lunges, और जब आप लंजेस में जा रहे हो तो आपको पता है कि आप ऑलरेडी बहुत एरर कर चुके हो, क्योंकि लंजेस तब डालता है आदमी जब चैलेंज के लिए, तब इस तरीके से रिएक्ट करता है जब उसको पता है कि उसकी टाइमिंग इंपरफेक्ट चल रही है अभी, और वही कैसेमीरो के साथ हो रहा है। And forget about the tackles and all, भाई वो बंदा चार चार यार्ड के पासेस मिसप्लेस कर रहा है, ओपन जहां पे पास होना चाहिए वहां पे वो ओपोनेंट को बॉल दे रहा है and forcing us in the counter attacking situation, तो वो टीम को किसी भी तरह हेल्प नहीं कर रहा था। एंड then again आप बोलोगे ब्रूनो फर्नांडिस, ब्रूनो फर्नांडिस के अंदर इतना ज़्यादा इंपेशंस है कि वो बंदा बिल्कुल काम नहीं रह सकता, बिल्कुल शांत नहीं रह सकता, और इसी चक्कर में आप देखोगे यहाँ पर यूनाइटेड कितने ज़्यादा चांसेस कंसीड करती है। 28 गोल्स आप यहाँ पर अगर कंसीड कर रहे हो, फेस कर रहे हो, तो उसमें गलती आपके मिडफील्डर्स की है ना, and that midfield last night was abysmal. First half में तो it was बिल्कुल ही क्रैप। एंड then again आप बोलोगे ड्रॉ हुआ मैच क्यों हुआ, क्योंकि आपके बिसाका ने वो पेनल्टी के लिए वो कर दिया, चैलेंज कर दिया, and V A R with all the technology that they have got in their hands, at their hands, उन्होंने उसको ओवरटर्न भी नहीं किया और रेफरी को बोला भी नहीं कि खुद जाके देख लो, यहाँ पर हो सकता है कि आपको अपना डिसीजन चेंज करने के लिए शायद राजी कर लिया जाए अगर आप टीवी स्क्रीन पर जाते हो तो। But then again we can't cry about आप ये सारी चीज़ें, क्योंकि ultimately that's how football works, that's how English Premier League works. And यहाँ पर अब ये कुछ कहने वाली बातें हैं नहीं, but I am really really glad कि यहाँ पर कल टेन हैग ने सेकंड हाफ में गेम थोड़ा सा बेटर मैनेज किया, लेकिन गर्नाचो को जैसे हमने सब्स्टिट्यूट किया ना, वहाँ से हमारा मोमेंटम ड्रॉप हो गया। ऑल्सो मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग इस बात से एग्री करेंगे, बट मार्कस rashford का जो कंसिस्टेंसी लेवल है वो बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो रहा है। कल भी ही गॉट इंजर्ड, तो उनको सब्सटीट्यूट आउट करना पड़ा, और अगर मैं देखूं तो एंटनी धीरे धीरे अब गेम में ग्रो कर रहा है। कल रात में भी एंटनी जब आया डिफेंसिव वर्क रेट लेकर आया एंड डेफिनेटली यहाँ पर अटैकिंग फ्रंट पर भी he looked very good. We should have scored a couple of more goals. Bruno के पास एक चांस था अच्छा जहाँ पर he should have scored. Casemiro का वो टैप एंड मिस हो गया। Then earlier in the game आपने याद होगा गर्नाचो ने क्रॉस बॉल डाली थी, वहाँ पर कोई प्लेयर था नहीं उस, उस टैप इन चांस को कन्वर्ट करने के लिए। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ लिवरपूल के पास चांसेस थे, हमने चांसेस कम बनाए बट हमने चांसेस जितने बनाए सब इफेक्टिव बनाए। मोहम्मद सलाह, देखो पेनल्टी ना मिलती मोहम्मद सलाह शायद स्कोर ना कर पाते, because last night he was very average and I am not even trying to bring him down, I am not even trying to diss him, but यहाँ पर आपको मानना पड़ेगा कि अभी मोहम्मद सलाह की परफॉर्मेंसेज हमारे अगेंस्ट दोनों मैचेस में अच्छी नहीं रहे हैं। ऑल्सो आप यहाँ पर बात करोगे कि किस तरीके से आपके डार्विन न्यूनेस को दो तीन अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली थी, उन्होंने वो फंबल कर दी एंड अल्टीमेटली आपकी जो लिवरपूल की टीम थी उसको अंडर प्रेशर पर डाला, फोर्स किया। देखो अब कल जब मैच खत्म हो गया ना तो उसके बाद यर्गन क्लॉप के स्टेटमेंट आए कि अगर यूनाइटेड इस तरीके से खेलेगी तो आर्सेनल उनका भुर्ता बना देगी, आर्सेनल उनका कीमा बना देगी। यार ये तो हमें भी पता है कि हमारी फुटबॉल बहुत गलीच है, ये तो हम भी मानते हैं कि हमारी फुटबॉल में कोई पेशेंस नहीं है, कोई डायरेक्शन नहीं है, हम हेडलेस की तरह भागते भागते रहते हैं। बट सोचो अगर यूनाइटेड की ये टीम इतनी ईजिली बीटेबल है, जो कि मुझे पता है बीटेबल है, तो लिवरपूल क्यों नहीं हरा पाई? तीन मुकाबले हमने सीजन खेले, तीन मुकाबलों में से एक भी मुकाबला आपके लिवरपूल के फेवर में नहीं गया है। We have drawn two and we have defeated you in the FA Cup और हमने आपको एफ ए कप से बाहर कर दिया। तो I don't get it कि यर्गन क्लॉप क्या करना चाह रहे हैं। या तो वो हमारे अंदर एक फायर पैदा करना चाह रहे हैं कि जब आप मिलोगे ना आर्सेनल से you have to defeat them anyhow, but या तो आप यहाँ पर हमारी अचीवमेंट है वो डिमीन करना चाह रहे हैं क्योंकि आपको लगता है कि आपकी टीम बेटर थी। देखो बेटर का तो मुझे नहीं पता, लेकिन जीतने वाली टीम हमारी थी और हम जीतना डिजर्व करते थे। आ, कल का जो ड्रॉ है it feels like a victory, सही बताऊं तो, because to take those two crucial points from Liverpool's bracket, Liverpool's bag is actually huge victory. देखो these are the small success we have to enjoy as a United fan. अभी इस टाइम पे कोई बोलेगा that you know no longer holds the mentality of a top club, I know that because my club is not playing like a top top club. तो यहाँ पर मुझे कोई एक्सेप्ट करने में परेशानी नहीं है या फिर मुझे कोई छोटा फील नहीं हो रहा। बट पॉइंट ये भी है, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर मैं बात करूँ लिवरपूल की, तो लिवरपूल की टीम आपकी अभी अगर देखा जाए तो इट्स प्रीटी बीटेबल। ऐसा नहीं है कि ये टीम हार नहीं सकती, इस जस्ट वो सेल्फ बिलीफ की कमी है लोगों के अंदर। अब बचे हुए फिक्चर्स में स्पर्स वाला फिक्चर है जो तीनों टीमें खेलने वाली हैं आपकी, आर्सेनल भी खेलेगी, लिवरपूल भी खेलेगी और मैन सिटी भी खेलेगी। I think ये फिक्चर डिसाइड कर देगा कि किसके फेवर में जाएगा, और फिर उसके बाद हमारा फेवर, हमारा मैच है आर्सेनल से, उसमें देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। लेकिन देखो कैसेमीरो जैसा खेल रहा है, मेरे ख्याल में कैसेमीरो का टिक पाना यूनाइटेड में बड़ा मुश्किल होगा, because financial sides पर भी देखूँ तो बहुत हाई वेजेस हैं और परफॉर्मेंस साइड पर भी बहुत ज़्यादा मुश्किल आ रही है उनको। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी है कि जिस तरीके से आपके अगर आप बात करोगे कमवाला ने परफॉर्मेंस दी है, आप तो थोड़ा कॉन्फिडेंस ज़रूर आएगा यहाँ पर कि चलो ठीक है, कमवाला ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली और सबसे बड़े फिक्चर में परफॉर्मेंस दे दी है। इस सब में आपकी सबसे बड़ी विनर मैन सिटी है। लोग बोलेंगे आर्सेनल है, नहीं है। इस सब में सबसे बड़ी विनर सबसे बड़ी विनर आपकी मैन सिटी है। आपको पता है यहाँ पर मैन सिटी को एक क्वेश्चन चाहिए था, वो उनको मिल गया यहाँ पर लिवरपूल के पॉइंट्स ड्रॉप करने के बाद। Now they know कि यहाँ पर आर्सेनल के जो तीन बड़े फिक्चर्स है उसमें से एक आधा फिक्चर अगर फंस गया, they got a very good chance to take the lead. And once Man City are ahead of you, there is no catching them. ये तो आप भूल ही जाओ कि वो फिर मैचेस हारने वाले हैं, वो मैचेस में आपके जो आप बोलोगे पॉइंट्स हैं वो ड्रॉप करने वाले हैं। बट हाँ, कल के अगर मैं वैसे मैच की बात करूँ, टैक्टिक्स हमारी अच्छी नहीं है। The brand of football that we play is not sustainable. The brand of football Ten Hag wants us to play, I don't know what brand of football is that, क्योंकि मुझे उसका ब्लू, आप बोलोगे ब्लू प्रिंट, ब्लू प्रिंट हो गया या फिर थोड़े बहुत आप बोलोगे मोमेंट्स हो गए, वो देखने को नहीं मिलते हैं। काउंटर अटैकिंग टीम है यूनाइटेड, लेकिन अपनी स्ट्रेंथ पर नहीं खेल रही है। अगर मैं देखूँ तो फर्स्ट हाफ में तो बिल्कुल ही नहीं खेले हम। एंड अगर ऐसा ही चलने वाला है तो टेन के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है। लेकिन एक चीज़ की एक मतलब तसल्ली है कि यहाँ पर हमारे अकेडमी ग्रेजुएट्स आकर स्टेप अप कर रहे हैं और ऐसी डिफिकल्ट सिचुएशन में जहाँ पर आपके बड़े बड़े नाम वाले प्लेयर्स नहीं हैं, वो डिलीवर कर रहे हैं, तो which is very good to see. बाकी कल रात में चेल्सी ने भी ड्रॉ कर लिया भाई। चेल्सी क्या क्लब है यार, चेल्सी ने हमें हरा दिया आखिरी मिनट में दो गोल स्कोर करके, एंड देन वो कल का मैच ड्रॉ कर गया शेफील्ड यूनाइटेड से। आई मीन मुझे हंसी भी आ रही है, मुझे गुस्सा भी आ रहा है कि यूनाइटेड सोचो ऐसे क्लब से हार गया जो कि आपका गेम मैनेज नहीं कर पा रहा है और इधर उधर you know हारता घूम रहा है। बट फिर मैंने ये भी सोचा कि भाई क्या ही बोले हम कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे पॉचेटिनो की टीम के बारे में बोले अच्छा ये अपनी टीम पे फोकस कर लो, but Pochettino I don't think इस इस सीज़न के बाद रुक पाएंगे, क्योंकि रिजल्ट्स तो नहीं आ रहे, ऊपर से जो स्टेटमेंट्स आते हैं पॉचेटिनो के that is not very pleasing. तो यहाँ पर जो मेंबर्स होंगे वो डेफिनेटली अर्ज करेंगे आपकी टॉड बोली से कि आपके पॉचेटिनो को हटाया जाए, लेकिन यहाँ पर क्या पॉचेटिनो हटने को तैयार है वो या नहीं, वो सबसे बड़ा सवाल है। बाकी आप लोग बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में कि आपके हिसाब से कल के मैच में क्या वो जो पेनल्टी क्लेम था वो सही था या फिर रॉबरी हुई है, और VAR ने यहाँ पर पिछले दो मैचेस में हमारे तीन पेनल्टी दी हैं और आप समझ सकते हो कि उसमें से तीन में से कितनी लेजेट थी कितनी लेजेट नहीं थी। कल का मैंने रिप्ले देखा, बार बार देखा, अलग अलग एंगल से देखा, मुझे वो पेनल्टी नहीं लग रही है, but then again benefit of the doubt दे दिया गया यहाँ पर आपके हार्वी एलियट को और लिवरपूल को, और उस केस में फिर वहाँ पे लिवरपूल वो पैसा लेके आप बोलोगे उड़ गए, क्योंकि कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है। एक पॉइंट उनके लिए काफ़ी मायने रखता है, लेकिन हमारे लिए ये पॉइंट बिल्कुल तीन पॉइंट के बराबर है। बट let's see क्या होता है क्या नहीं होता है। आप लोग बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में आपके अपनी ओपिनियंस, एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो please subscribe to one MUFC if you haven't already. We are chasing eighty K subs आज दो दिनों के अंदर, तो please if you can help us in reaching there it would be absolutely amazing. बाकी मैं मिलता हूँ आपसे शाम में लाइव स्ट्रीम के ऊपर, तब तक good bye, take care, up the fucking Reds, glory glory Man United.